नमस्ते दोस्तों, आप सबका स्वागत है आपके अपनी चैनल Fantasyduniya में। दोस्तों इस वीडियो में हम लोग इन डेप्थ में analysis करने वाले हैं आज का दिन का जो पहला मैच खेला जाएगा ना विंसी टी टेन का, उसके बारे में। आज पहला मैच सात बजे स्टार्ट होगा, अगला साढ़े नौ और उसके बाद एज यूजुअल साढ़े बारह बजे मैचेस होंगे। हम लोग इन डेप्थ analysis करने वाले दोस्तों दोनों ही टीम के बारे में इस वीडियो में। ये मैच सात बजे स्टार्ट होगा, मैं अगला दोनों मैच का कवरेज आपके लिए लाऊंगा। साथ ही साथ आईपीएल का भी दोस्तों मैं आपको final update and demo team provide करूंगा TELEGRAM CHANNEL, तो ज्वाइन हो सकते हो टेलीग्राम, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन एंड इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में पिन किया हुआ मिलेगा। तो फटाफट जुड़ जाओ Telegram for final update for future updates. अब दोस्तों analysis सेक्शन में आते हैं इस मैच के। देखो यार, डिलन डॉगलस आने के बाद LSH जो टीम है ना, बहुत ज़्यादा मुझे करक लग रहा है। इनके पास अच्छा खासा बॉलर आ चुका है और गाइस अच्छा खासा बैट्समैन आ चुका है, क्योंकि डिलन डॉगलस भी बॉलिंग कर लेंगे जो बहुत ही कमाल का बैटर है। साथ ही साथ ओटनेल लुइस जैसे पावर प्ले में जो रन ही रन भी नहीं खर्चा करेगा और एक आधा विकेट तो ऑलमोस्ट हर मैच में ले जाता है, ठीक है। तो ये टीम मुझे बेटर लग रही है इस मैच में। हम लोग analysis करके समझते हैं और क्या कुछ ट्रिक या फिर दोस्तों छोटे छोटे पंच पिक्स निकल के आते हैं इस मैच से। देखोगे तो दोस्तों GRD के तरफ इन्होंने अब तक खेला है तीन मैच, तीनों हारा है और इनका ओपोनेंट LSH ने दो खेला है, एक जीता है एक हारा है। एंड करेंटली अगर आप यहाँ पे एवरेज स्कोर मान के चलो, हंड्रेड मान के चलो, ऐसा लग रहा है कि LSH बैट फर्स्ट करेगा तो ये एक सौ तीस चालीस बन सकता है। बट अगर GRD बैट फर्स्ट करेगा मुझे नहीं लगता सौ रन से ज़्यादा रन बनना चाहिए। Let's see, आठ आठ मैचेस हो चुके हैं, सात बार बैट फर्स्ट ने विन किया, सिर्फ एक बार चेजिंग पॉसिबल हुआ है। LSH से अगर देखोगे ना गाइस, ओपनिंग कौन कराएगा? Jonathan Carter. By default pick आपकी टीम में होना चाहिए। दोनों मैच में बैटिंग से पॉइंट्स एंड बॉलिंग भी ओवर कंप्लीट कराते हुए दिख रहे हैं, तो एक बहुत ही कमाल का सेफ कैप्टन पिक रहेगा। इसी के साथ ओपन करेंगे डर्सोन मलोनी। दोस्तों मलोनी ना इतना बुरा प्लेयर नहीं है जितना लास्ट मैच में इन्होंने खराब खेला। ये दोस्तों कुछ ना कुछ रन बना जाएगा, सेफ प्लेयर है, ट्राई कर सकते हो। मैं तो अपनी टीम में एक बैटर लूंगा, वो होगा डर्सोन मलोनी। डिलॉन डॉगलस दोस्तों कमाल का हिटर है, क्लीनेस्ट हिटर है, साथ ही साथ दो ओवर देगा, ऊपर से ना ये स्पिन बॉलर भी है और इस ग्राउंड को ना स्पिनर्स को हेल्प भी मिल रहा है क्योंकि ड्राई ग्राउंड है, ड्राई पिच है, तो एक बहुत ही शानदार पिक है। ये लॉन्ग ऑन लॉन्ग ऑफ में रहेगा जहाँ पे कैचेस बचेस भी ले लेता है, तो बहुत ही इंपॉर्टेंट प्लेयर है एंड बहुत ही सेफ कैप्टन पिक है। अगर बैटिंग फर्स्ट होता है तो डिलॉन डॉगलस एज कैप्टन मेरे हिसाब से एक अच्छा पिक होगा। अगर टीम चेजिंग करता है कौन दोस्तों, LSH, तो दोस्तों जोनाथन कार्टर भी अच्छे ऑप्शन रहेंगे एज कैप्टन, क्योंकि Jonathan Carter death over plus opening में बैटिंग करेगा। अगर पहला दो तीन ओवर विकेट नहीं गिरा तो Dillon Douglas after power play आएंगे और आते ही दोस्तों चेजिंग में रन करना थोड़ा मुश्किल हो सकता है। तो depends on toss, batting first Dillon Douglas as captain, bowling first Jonathan Carter as captain एक अच्छा पिक हो सकता है आपके लिए। ओटनेल लुइस मस्ट पिक है बोथ कंडीशन, और अगर कार्टर और डिलॉन डॉगलस में से कोई एक बंदा नहीं खेला तो ओटनेल लुइस कैप्टन बन सकता है।
लास्ट मैच में एक बॉल दो बॉल खेला था, एक में छक्का मार दिया था और दूसरा बॉल में आउट। बहुत अच्छा हिटर है, डाउन द ग्राउंड अच्छा मारता है, साथ ही साथ में एक कमाल का स्पिन बॉलर है। मोस्ट प्रोबेबली ये लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स है, मैंने यहाँ पे राइट आर्म ऑफ स्पिन लिखा, इसके लिए मैं माफी चाहता हूँ। Dream11 में राइट आर्म ऑफ स्पिन लिखा है, ये most probably left arm orthodox है। आपके लिए शहर भी है कौन, ओटनेल लुइस। रेशन लुइस ने एक मैच में चौवालीस बनाया, लास्ट मैच में सिर्फ एक, उतना खास प्लेयर नहीं है। जहिल ऑटर भी उतना खास नहीं है। लैरी एडवर्ड, अब ये प्लेयर अच्छा है, लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स बॉलर है। लास्ट मैच में ओवर नहीं किया था क्योंकि ओपोनेंट के पास बहुत सारा लेफ्ट हैंडेड बैटर था, क्योंकि डेस्कर्स अच्छा हिटिंग कर रहा था, ग्रिप्स भी थे, तो दोस्तों इसलिए इसको, और रोमेरियो पियर भी था जो हिटिंग कर रहा था, इसलिए इसको बॉलिंग नहीं किया था, दिया था। बट अभी इनके ओपोनेंट के पास मैं देखूंगा कितना लेफ्ट हैंडेड बैटर है, उसके अकॉर्डिंग ये शायद बॉलिंग कर ले। एंड्रू हंटे उतना खास ऑप्शन मुझे नहीं दिखते, बट स्टिल लास्ट मैच में बॉलिंग नहीं किया था, same issue, left handed batter है ओपोनेंट के पास। बट ओटनेल लुइस हमेशा बॉलिंग करता है, वो लेफ्ट हैंडेड बैटर हो या राइट राइट हैंडेड बैटर हो, सबके अगेंस्ट ओटनेल लुइस आपको बॉलिंग करते हुए दिखेगा। मैं ना ओटनेल लुइस का थोड़ा कंफ्यूज हूँ, लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स या राइट आर्म ऑफ स्पिन है, मैं आपको इन्फॉर्म कर दूंगा टेलीग्राम पे। रयान विलियम्स ये दो ओवर लास्ट मैच में किया था, बॉलिंग फर्स्ट जरूर ट्राई कर सकते हो क्योंकि ये डेथ में आएगा बॉलिंग करने के लिए। कौन, रयान विलियम्स। जेरेमी हेवुड ने दो ओवर डाला था क्योंकि ये राइट आर्म ऑफ स्पिनर है और ओपोनेंट का दो लेफ्ट हैंडेड बैटर बैटिंग कर रहा था। कौन, डिस्केट्स एंड रोमारियो पियर। अर्नेल थॉमस हो गया, फर्स्ट मैच में किटोन लवी ओपन किया था, ये नहीं करेगा क्योंकि अभी आ चुका है डल्सन मालोनी, अभी आ चुका है कौन दोस्तों, हमारा दोस्तों डिलॉन डॉगलस। अब opening bowling Otniel Lewis, J Haywood, Dillon Douglas last match में था, अब इस मैच में शायद थोड़ा अलग हो सकता है। आर विलियम्स डेथ में कराएगा, डिलॉन डॉगलस भी करा लेते हैं डेथ में, और ऐसा मुझे लगता है कि इस मैच में आपको जोनाथन कार्टर डेथ में जरूर करते हुए दिख सकते हैं। Let's see क्या होता है। प्लेयर स्टैट्स में अगर देखेंगे सीरीज से पहले के रिशॉन लुइस छह मैच में तैंतीस रन, क्या इसको लेना ही नहीं लेना है। एडरसन मलोनी क्या इकतालीस मैच में बीस का एवरेज से पाँच सौ अट्ठावन रन, विंसी टी टेन का मैं बात कर रहा हूँ। लास्ट फाइव इनिंग्स में ये हर बार बॉलिंग किया। इस मैच में ना इस टीम के लिए इनको बॉलिंग करने का कोई जरूरत नहीं है, उनके ऑलरेडी बहुत सारे बॉलर है, लैरी एडवर्ड जैसे बॉलर्स को बॉलिंग नहीं मिल रहा है। एंड्रू थॉमस अट्ठाईस मैच एक सौ नब्बे रन छः ओवर में तीन विकेट है। एनरिक विलियम्स कुछ खास है नहीं। चहिल वल्टर अड़तीस मैच में एक सौ एक रन है। अनिल थॉमस चौदह के एवरेज से रन बनाते हैं, बट अभी इस टीम के लिए बॉल बॉलिंग से ज़्यादा जरूरत पड़ेगा नहीं। Jonathan Carter last T ten series में हर मैच में बॉलिंग से परफॉर्मेंस है, प्लेयर अच्छा है दोस्तों, बैटिंग उतना खास चल नहीं रहा था बट अभी अच्छा खेल रहा है, बहुत सेफ प्लेयर है, मतलब सब कुछ ना कुछ करा लेगा समाओ। डिलॉन डॉगलस इकतालीस मैच अभी तक विंसी टी टेन में नौ सौ इक्कीस रन है इनका, चौंतीस का एवरेज से छप्पन ओवर में अट्ठाईस विकेट, सबसे स्टार प्लेयर है विंसी टी टेन का। लैरी एडवर्ड देखो ग्यारह मैच में इक्कीस ओवर केवल चार विकेट, प्लेयर अच्छा है दोस्तों, हो सकता है कि एक आधा बहुत सारे मैचेस में विकेट ले जाए, बट रिसेंटली फर्स्ट क्लास में देखो नौ विकेट एक मैच में, सोलह रन तीन विकेट, फिर थर्टी रन दो विकेट। कीटोन लाविया इग्नोर करेंगे। ओटनेल लुइस इकतालीस मैच में इकतीस विकेट और साथ साथ सतहत्तर ओवर दो सौ चार रन, बहुत अच्छा प्लेयर है और अभी तो इंप्रूव्ड ऑलराउंडर बन चुका है ऑलमोस्ट, पहले बॉलर था अभी ऑलराउंडर भी बन चुका है। रायन विलियम्स पैंतीस मैच में अट्ठाईस विकेट चौवालीस ओवर। दोस्तों बॉलिंग फर्स्ट और रायन विलियम्स इंपॉर्टेंट पार्ट रहेगा क्योंकि ये डेथ में आ जाता है बॉलिंग फर्स्ट, ठीक है, बॉलिंग फर्स्ट जरूर जरूर इसको ट्राई करना है। जेरेमी हेवुड हो गया, ओजे मैथ्यूज हो गए, राइट आर्म ऑफ स्पिन इस टीम के लिए फिलहाल इनका बहुत ज़्यादा जरूरत नहीं है क्योंकि बहुत सारे ऑलराउंडर्स है, स्पिनर्स भी है।
जीआरडी से देखेंगे क्या चल रहा है इनका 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 मुझे लगता है कि टीम सही में यार बहुत वीक है, खास करके इनका बैटिंग बहुत बहुत ज़्यादा वीक है। और चैडविक एल्टन ओपन करेगा कैसमस हेक्सो के साथ, वन डाउन आसिफ ऊपर। यहाँ पे हेक्सो को टीम आई थिंक बहुत जल्द नीचे भेजना स्टार्ट कर देगा, मुझे नहीं लगता ओपन करने वाले। चैडविक एल्टन जरूर ओपन कराएगा, आसिफ ऊपर ओपन आ सकते हैं। राइशन विलियम्स ने लास्ट मैच में अच्छा नहीं खेला था, बट अभी लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स ओपोनेंट के पास कुछ राइट हैंडेड बैटर भी है, डिलन डॉगलस, डसन मलोनी है उनके पास, तो ये आपको इस मैच में शायद दो ओवर करते हुए दिखे। और शुरू में जोनाथन कार्टर है जो एक लेफ्ट हैंडेड बैटर है, और इस टीम के पास कैसा है मैंने आपको बोला था कितना लेफ्ट हैंडेड है, इनके पास लेफ्ट राइट दोनों है, राइट है ऊपर में चैडविक, फिर हैक्शो मुझे नहीं लगता ओपन करेगा, आसिफ ऊपर लेफ्ट हैंडेड है, राइट हैंडेड है, रेशन विलियम्स, रॉड्रिगो फिर लेफ्ट हैंडेड, मतलब इनके पास लेफ्ट राइट कॉम्बिनेशन है। अब ऐसा हो सकता है रॉड्रिगो थॉमस जो कनाडा वाला है ऊपर ओपन कर ले, कैसमस हेक्सो नीचे खेल जाए, ऐसा मुझे दिख रहा है। डीन ब्राउन अच्छा हिटर है, बहुत अच्छा हिटर है, साथ ही साथ इस सीजन में इन्होंने बॉलिंग के साथ बहुत अच्छा बेटा परफॉर्मेंस किया, डेथ में भी कराएगा, इंप्रूव प्लेयर है, मैं आपको फर्स्ट डे से बता रहा हूँ, कुछ इंप्रूव प्लेयर आपको दिखेगा, ओटनेल लुइस, डीन ब्राउन, ये यंग प्लेयर है और बहुत अच्छा क्रिकेट खेल रहा है अभी, मस्ट पिक बनते हैं दोनों। बेनिंगटन स्टेपलेटन दोस्तों ये ना कुछ ना कुछ करा जाएगा, मतलब कभी ये कैचेस ले लेते हैं दो तीन, कभी ये बॉलिंग कर से विकेट ले लेगा, कभी बैटिंग से हिटिंग कर लेगा। एक ऐसे प्लेयर है जो कुछ भी करेगा बट ड्रीम टीम का पार्ट बनेगा। डब्ल्यू स्ट्रॉ बॉलिंग फर्स्ट बहुत सेफ और सेफेस्ट पिक है, क्योंकि ये डेथ में करते हुए दिखेंगे, मिडल ओवर में करते हुए दिखेंगे, बॉल फर्स्ट ज़्यादा बेटर है। रिची रिचर्ड्स का इंपॉर्टेंस इस मैच में कितना रहेगा, एक ही विकेट था लास्ट मैच में, बट ये राइट आर्म ऑफ स्पिनर है, अगर इस टीम के पास अगर आओगे, एक लेफ्ट हैंडेड जोनाथन कार्टर जो बहुत ज़्यादा गलत शॉट खेलते नहीं है, ठीक है, मतलब वो रन बना जाता है कुछ ना कुछ। उसके बाद मलोनी, डॉगलस, ओटनेल लुइस सब राइट हैंडेड है। रेशन को अगर टीम प्रमोट करेगा, मुझे लगता है शायद ना करे, क्योंकि ओटनेल लुइस है, डिलन डॉगलस भी है, तो यहाँ पे थोड़ा सा इंपॉर्टेंस जो होता है ना वो रिड्यूस हो जाता है रिची रिचर्ड्स का। लेट्स सी क्या होता है। रोमारियो बीबी आ चुका है इस टीम से और स्टेपलेटन, दोनों ने लास्ट मैच में एक एक ओवर ही डालने का मतलब सिचुएशन क्रिएट किया था। मुझे लगता है दोनों आपको दो दो ओवर करने में कैपेबल है, अच्छा प्लेयर है, तो रिचर्ड्स का ओवर कभी भी कट हो सकता है, नैरो डाउन हो जाएगा, ठीक है, रिचर्ड्स का over. Opening bowling R Williams, Richards A over death में W Straw, Dean Brown, Bennington Stapleton. ये सीरीज से पहले के रिकॉर्ड्स है, चाहो तो आप फिर से रिव्यू कर सकते हो। यहाँ पे हेक्शो का देखो चौंतीस मैच में केवल दो सौ छप्पन रन, चौदह का एवरेज से। चैडविक गिल्टन सब बहुत फेमस प्लेयर, कनाडा के लिए खेल के आ रहा है। रॉड्रिगो थॉमस सिर्फ ऊपर, ये रिसेंटली ना इनका परफॉर्मेंस बहुत ज़्यादा डाउन होते जा रहा है, ऐसा मैं मुझे दिख रहा है, ठीक है, किसका, आसिफ ऊपर का, ठीक है। रिची रिचर्ड्स तैंतीस मैच में सैंतीस ओवर सोलह wicket, Dean Brown thirty six match forty nine over सत्रह विकेट, और प्लेयर अच्छा है डीन ब्राउन। वेस्ली स्ट्रॉ और बीस मैच में चौबीस विकेट, बहुत अच्छा विकेट टेकर है डब्ल्यू स्ट्रॉ। बॉलिंग फर्स्ट वो आपके लिए कंफर्म होना चाहिए, डेथ में आता है। स्टेपलेटन का देखो चालीस मैच में दो सौ छः रन, उनतीस विकेट है। कुछ ना कुछ मैं जो आपको बात कर रहा हूँ कुछ ना कुछ ये पॉइंट्स दे जाते हैं किसी ना किसी एंगल से, ठीक है। विली के ओवर्स कट हो रहे, रोमारियो बेबी, इन्होंने भी सत्ताईस मैच में बीस विकेट निकाला है। एक और विकेट टेकर ऑप्शन है कौन, रोमारियो बेबी। चलते हैं दोस्तों हम लोग सीधा हमारे Dream11 Team में।
गाइस फिलहाल ये रहेगा मेरा Dream11 Team, जहां पे कैप्टन बनेगा Carter, vice captain Dylan Douglas, Asif ऊपर, Richards, Ottniel Lewis, Dean Brown, Rawshan Williams, Benton Stapleton, W Straw. मैंने रेशन विलियम्स को नहीं लिया मोस्ट प्रोबेबली। देखो यार, हमारा जो ओल्ड फॉर्मेट फैंटेसी है उसमें मैं रिचर्ड्स को ड्रॉप कर दूंगा सबसे पहले, और इधर आ जाएगा रेशन विलियम्स। हो गया हमारे पास तीन बैटर बॉलर। अब तीन बैटर लेना पड़ेगा। अब तीन में से मैं किसको ड्रॉप कर सकता हूँ? मैं कार्टर डॉगलस को मतलब ड्रॉप कर ही नहीं सकता, और लास्ट मैच का परफॉर्मेंस के बाद डीन ब्राउन ड्रॉप नहीं कर सकते, स्पेशली अगर इनका बॉलिंग फर्स्ट हुआ। ये तो दोनों बोथ कंडीशन में ड्रॉप नहीं करूंगा। इनका बॉलिंग फर्स्ट हुआ तो मैं इनको ड्रॉप नहीं करने वाला हूँ, और इनका अगर बैटिंग फर्स्ट हुआ और सेकंड इनिंग्स में बॉलिंग कर रहा है टीम, तो दोस्तों ये भी बेटर प्लेयर हो जाता है ओटनेल लुइस। दो रीजन से, एक है ओटनेल लुइस विकेट लेके जाते हैं, बैटिंग से भी पॉइंट्स दे सकता है और स्ट्रॉन्ग टीम से थोड़ा बिलोंग कर रहा है। और इनका जो बात है, शायद ये दो मैं ड्रॉप करने वाला हूँ, रिस्की होगा। आसिफ कुछ ना कुछ पॉइंट जरूर देगा, प्लेयर अच्छा है, फॉर्म में नहीं है, दो, दो साल से फॉर्म में नहीं है। इनफैक्ट रेशन विलियम्स भी I think इस मैच में प्ले में आएंगे, क्योंकि ओपोनेंट के पास बहुत सारे लेफ्ट हैंडेड बैटर है। तो थोड़ा सा कंफ्यूज हूँ मैं, ये दो शायद मेरा ड्रॉप हो जाए ओल्ड फॉर्मेट फैंटेसी में, कुछ कर नहीं सकता क्योंकि यहाँ पे तीन प्लेयर को तो मैं ड्रॉप करने का सोच ही नहीं सकता अलॉन्ग विद डीन ब्राउन। इनमें से डीन ब्राउन में भी एक रिस्क हो सकता है सेकेंड इनिंग्स में अगर बॉलिंग होता है तो ड्रॉप करने का, तो उस कंडीशन में थोड़ा सेफ आसिफ ऊपर, क्योंकि पंद्रह बीस रन श्योर शॉट ये आपको दे ही देंगे लेके। दोस्तों ओटनेल लुइस बॉलिंग फर्स्ट कर रहा है तो ले सकते हो। फिलहाल दोस्तों ये रहेगा मेरा अपडेट, कुछ भी और अपडेट होगा और डेमो टीम होगा वो आपके साथ मैं शेयर करूंगा टेलीग्राम पे, तो जुड़ना है टेलीग्राम जिसका लिंक आपको मिलेगा डिस्क्रिप्शन एंड कमेंट सेक्शन में। Thank you guys, मिलते हैं मैच टाइम पे।